अम्रीका के न्यूयर्क शहर में मुस्लिम महिलाओ का हिजाब हटवा कर मॉक्षोट लेने को लिकर खुब बवाल हो रहा है मामले में सरकार के खिलाफ मुकदमा दायर किया गया मुकदमे के निप्टान के लिए सरकार 145 करोड रुपे का बुक्तान करने पर सहमत भी हो गई है बतादे कि मॉक्षोट वो फोटू होता है जिसमें किसी आरोपी के चेहरे का क्लोज अप लिया जाता है मॉक्षोट खास तोर पर पुलिस रिकॉर्ड या ओफिशल कामकाच के लिए लिया जाता है मुकदमे दल्ज कराने वाली महिलाओं की पहचान जमीला क्लर्क और अर्वा अजीज के तोर पर हुई है उन्होंने आरोप लगाया कि अरेस्ट करने के बाद उन्हें सिर से हिजाब हटाने के लिए मजबूर किया गया जिससे उन्हें बहुत अमरिका मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक जमीला के पती ने जूटा केस बनाकर उसे अरेस्ट करवाया आरोप है कि गिरफतारी के दोरान पुलिस अधिकारियों ने हिजाब ना हटाने पर जमीला पर मुकदमत चलाने की धमकी दी इधर आर्वा को भी कतित तोर पर किसी फ अकील ने कहा कि किसी को अपने धार्मिक कपड़े उतारने के लिए मजबूर करना कपड़े उतार कर तराशी लेने जैसा है